Hello, welcome to Tez education. शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग तीन के लिए महावीर पब्लिकेशन की यह बाल विकास की पूरी किताब हम आपको याद करवा रहे हैं। साथियों, हर किसी के हाथ में एक किताब होनी चाहिए, बहुत सुपर किताब है। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर कि प्याजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की दूसरी अवस्था भाई कौन सी होती है, कौन से काल में होती है। तो आपको याद रखना है कि प्याजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की जो दूसरी अवस्था है यह प्राक संक्रिया काल होती है। ठीक, विकल्प सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि बालकों के बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं को किसने बतलाया है। तो आपको याद रखना है कि बालकों के बौद्धिक विकास की जो चार विशिष्ट अवस्थाएं होती हैं इनको प्याजे ने बताया है। ठीक है भाई, किन्होंने? प्याजे ने इनके बारे में जो है वर्णन किया है। प्रश्न है कि क्रिया की सफलता से संतोष एवं असफलता से असंतोष होता है, यह थॉर्नडाइक के किस नियम के बारे में बताता है। तो साथियों, क्रिया की सफलता से संतोष होता है और क्रिया की असफलता से असंतोष होता है, यह थॉर्नडाइक का जो नियम बताता है यह है भाई आपका प्रभाव का नियम। ठीक है, थॉर्नडाइक का प्रभाव का नियम। अगला प्रश्न है कि शिक्षार्थी स्वायत्तता किसकी विशेषता होती है। बहुत प्यारा प्रश्न है, तो आपको याद रखना है कि शिक्षार्थी स्वायत्तता विशेषता होती है प्रगतिशील शिक्षा की। ठीक है, विकल्प सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षा में शामिल है वर्ष के अंत में मूल्यांकन, या फिर विकल्प बी अधिगम प्रक्रिया पर नियंत्रण, या अध्ययन कार्यक्रम द्वारा नियंत्रण, या अनुशासन बल। तो आपको याद रखना कि शिक्षार्थी केंद्रित शिक्षा में शामिल है अधिगम प्रक्रिया पर नियंत्रण शामिल है। ठीक है भाई। अगला प्रश्न है कि बाल केंद्रीय शिक्षा की आवश्यकता मुख्यतः निम्न कारण से बढ़ गई है। तो भाई बाल केंद्रीय शिक्षा की आवश्यकता जो है ये बढ़ गई है और इसका कारण है भाई शिक्षक संपूर्ण विकास के लिए अधिक सुसज्जित हैं, इसीलिए। ठीक है, विकल्प डी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि बाल केंद्रित कक्षा में एक अध्यापिका किसको महत्व देती है। भाई जो कक्षा बाल केंद्रित होती है उसमें अध्यापिका किसे महत्व देती है? तो याद रखिएगा ज्ञान की सक्रिय संरचना प्रक्रिया को महत्व देती है। ठीक है भाई, अध्यापिका अगर वह कक्षा बाल केंद्रित है तब। प्रश्न है कि एक बाल केंद्रित शिक्षा में अगर बाल केंद्रित शिक्षा प्रणाली चल रही है तो इसकी क्या विशेषता होती है। साथियों, बाल केंद्रित शिक्षा में शिक्षिका और विद्यार्थी दोनों की ही सक्रिय भूमिका रहती है, ये आपको ये अच्छे से याद रखना है। ठीक, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से क्या एक प्रगतिशील कक्षा की विशेषता है। बहुत प्यारा प्रश्न है। तो आप याद रखें कि एक प्रगतिशील कक्षा की जो विशेषता होती है वो ये होती है कि गतिविधियां कार्य करते समय बच्चों का मूल्यांकन किया जाता है। ठीक है भैया, गतिविधि करते समय या कार्य करते समय बच्चों का मूल्यांकन किया जाता है, यही एक प्रगतिशील कक्षा की विशेषता होती है। अगला प्रश्न है कि एक बाल केंद्रित कक्षा में बच्चों के बारे में कौन सा कथन सही है? तो आपको याद रखना है कि बाल केंद्रित कक्षा जो होती है, ठीक है, उस कक्षा में बच्चे ज्ञान के निर्माण में सक्रिय रूप से लगे होते हैं, ठीक है, ये विशेषता होती है, विकल्प बी सही जवाब। अगला प्रश्न है कि प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, प्रगतिशील शिक्षा के संदर्भ में हमें बताना है, तो आपको याद रखना है विद्यार्थियों को समस्या समाधान हेतु प्रोत्साहित करना चाहिए, ठीक है, ये प्रगतिशील शिक्षा के बारे में बिल्कुल सही कथन है। प्रश्न है कि विशेष शिक्षा के सिद्धांत में क्या शामिल होता है? तो आपको याद रखना है कि विशेष शिक्षा के सिद्धांत में साथियों शामिल होता है गैर भेदभावपूर्ण पहचान और मूल्यांकन, ठीक है, विकल्प सी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि पहला बुद्धिमत्ता परीक्षण निम्नलिखित में से किसने विकसित किया? तो आपको याद रखना है कि पहला बुद्धिमत्ता परीक्षण जो है ये विनय और सिमोन ने, किसने भाई? विनय और सिमोन ने विकसित किया। प्रश्न है कि विचलन आईक्यू वितरण में मानव विचलन का जो मान है वो कितना होता है? तो विचलन आईक्यू वितरण में मानव विचलन का जो मान है ये पंद्रह होता है, ठीक, विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि किसने आईक्यू पद को भाई प्रतिपादित किया? तो आपको याद रखना है कि आईक्यू पद को प्रतिपादित किया साथियों टर्मन ने, ओके, विकल्प ए इसका सही जवाब है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मृदु मंदता मानसिक मंदता की श्रेणी है जिसमें आईक्यू कितना होता है? तो आपको याद रखना है कि मृदु मंदता मानसिक मंदता की श्रेणी है जिसमें 50 से 50 से 69, 50 से 69 तक जो है का आईक्यू जो है इसमें होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि एक छात्र को असाइनमेंट पूरा करने के लिए उसके रुचि के 15 टॉपिक, उसके इंटरेस्ट के 15 टॉपिक भाई दिए जाते हैं असाइनमेंट पूरा करने के लिए। यह उसके कौन से अधिगम कार्य में भाई वृद्धि करता है? अगर उसके इंटरेस्ट के अनुसार 15 टॉपिक उसे असाइनमेंट पूरा करने के लिए दिए जा रहे हैं तो यह उसके बौद्धिक अधिगम कार्य में भाई क्या करेगा, वृद्धि करेगा। प्रश्न है कि एक बुद्धि परीक्षण में एक 9 वर्ष के लड़के की मानसिक उम्र 10 वर्ष पाई जाती है बुद्धि परीक्षण में, तो वह आईक्यू वर्गीकरण से संबंधित है। कौन से आईक्यू वर्गीकरण? तो याद रखना है वो तो वह औसत आईक्यू वर्गीकरण से संबंधित है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि एक फाइनेंसर के रूप में अच्छा करने के लिए किसी के पास होना चाहिए भाई क्या? तो एक फाइनेंसर के रूप में अच्छा करने के लिए किसी के पास होना चाहिए साथियों तार्किक बुद्धि, ठीक है, विकल्प डी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि बुद्धि या आईक्यू में क्या मापा जाता है? तो आपको याद रखना है कि बुद्धि या आईक्यू में मापा जाता है साथियों सामान्य बुद्धिमत्ता को। किसको मापा जाता है? सामान्य बुद्धिमत्ता को मापा जाता है। अगला प्रश्न है कि स्टर्न वर्ग के बुद्धि के घटकों में भाई क्या शामिल नहीं है? बहुत अच्छा प्रश्न है, तो आपको याद रखना है कि स्टर्न वर्ग के बुद्धि के घटकों में प्यारे साथियों शामिल नहीं है वो है आपका द्रव आसूचना केंद्र, ठीक है, विकल्प बी इसका सही जवाब है।
अगला प्रश्न है कि मनोदशाओं, स्वभाव, प्रेरणाओं और अन्य लोगों की इच्छाओं पर उचित प्रतिक्रिया देने की क्षमता वाले व्यक्ति में अच्छा स्वभाव होता है। साथियों अंतःवैयक्तिक, ठीक है, विकल्प बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि तर्कसंगत रूप से सोचने और उद्देश्यपूर्ण तरीके से कार्य करने की जो क्षमता होती है वो क्या कहलाती है? तो आप याद रखें इसे साथियों बुद्धि कहते हैं, जो कि तर्क रूप, तर्कसंगत रूप से सोचने और उद्देश्यपूर्ण तरीके से कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं भाई? बुद्धि। प्रश्न है कि रेवेन का प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स टेस्ट क्या मापता है? तो आप याद रखें साथियों ये बुद्धि को मापता है। किसे मापता है? ये बुद्धि को मापता है। अगला प्रश्न है कि पिछले कुछ दशकों में बुद्धिमत्ता में दीर्घकालिक वृद्धि को निरूपित करने के लिए कौन से शब्द का भाई उपयोग किया जाता है? बहुत अच्छा प्रश्न है, ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा साथियों कि इसके लिए यूज किया जाता है फ्लिन, फ्लिन प्रभाव को। किसको भाई? फ्लिन प्रभाव को। प्रश्न है कि उच्च स्थानिक बुद्धि वाले बच्चे के लिए कौन सा व्यवसाय आदर्श होगा? तो आप याद रखें कि उच्च स्थानिक बुद्धि वाले बच्चे के लिए जो व्यवसाय आदर्श होगा वो है साथियों वास्तुकला, ठीक। अगला प्रश्न है कि एक बुद्धि परीक्षण क्या होगा जो सभी संस्कृतियों के सामान्य अनुभवों से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है संस्कृति निष्पक्ष परीक्षण, ठीक, विकल्प डी सही जवाब। अगला प्रश्न है कि बुद्धि में सामान्य जानकारी के ज्ञान का मूल्यांकन किस प्रकार के प्रश्न करते हैं? तो बुद्धि में सामान्य जानकारी के ज्ञान का जो मूल्यांकन है ये साथियों सूचना वाले प्रश्न करते हैं, ठीक, विकल्प बी सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि क्रिकेट के खेल के दौरान किस प्रकार की बुद्धिमत्ता के उपयोग किए जाने की संभावना होती है? तो क्रिकेट के खेल के दौरान जिस बुद्धिमत्ता का यूज किए जाने की संभावना होती है वो होता है साथियों शारीरिक गति संवेदी बुद्धिमत्ता का यूज किए जाने की संभावना होती है, ठीक, विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि तरल और ठोस बुद्धिमत्ता के विचार का भी प्रस्ताव किसने रखा? बहुत अच्छा प्रश्न है, तो आप याद रखें तरल और ठोस बुद्धिमत्ता के विचार का जो प्रस्ताव है वो कैटेल ने रखा, ठीक, विकल्प ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन भावनात्मक बुद्धिमत्ता का एक पहलू नहीं है? तो साथियों भावनात्मक बुद्धिमत्ता का एक पहलू नहीं है परिवर्तन, ठीक है, विकल्प सी सही जवाब है। तो आज की इस क्लास में केवल इतने ही प्रश्न साथियों। और हाँ, वर्ग तीन परीक्षा के लिए आप हमारा tez education ऐप डाउनलोड कर लें, जहां आपको 5000 प्लस प्रश्नों जो है प्रैक्टिस के लिए मिल जाएंगे, 500 प्लस टेस्ट मिलेंगे, 50 मॉडल पेपर, 20 प्रैक्टिस है, सब कुछ फ्री है। मिलते हैं नए सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और प्लेलिस्ट में जाकर पूरी वीडियो देखिएगा, ये पूरी किताब साथियों आपको मिल जाएगी, ठीक है। पूरी किताब हमने ये याद करवाई है महावीर पब्लिकेशन की।